राम राम भक्तों, इस साल दिवाली को लेकर काफी भ्रम की स्थिति बनी हुई है, क्योंकि कार्तिक अमावस्या तिथि दो दिन 31 अक्टूबर और 1 नवंबर को पड़ रही है। हिंदू धर्म में दीपावली के त्योहार का विशेष महत्व होता है। यह हिंदुओं का सबसे बड़ा और प्रमुख पर्व है। हिंदू पंचांग के अनुसार हर वर्ष कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की प्रदोष व्यापिनी अमावस्या तिथि पर दीपावली का त्योहार बड़े ही उमंग और उत्साह के साथ मनाया जाता है। और दिवाली का त्योहार न सिर्फ देश में मनाया जाता है, बल्कि दुनिया के कई हिस्सों में भी इस पर्व को मनाया जाता है। भक्तों, दिवाली का त्योहार पांच दिनों तक चलता है, जिसकी शुरुआत धनतेरस के पर्व से होती है। दिवाली पर मां लक्ष्मी, भगवान गणेश और कुबेर देवता की पूजा अर्चना की जाती है और दिवाली की तैयारियां काफी दिनों पहले से होने लगती हैं। लोग अपने घरों की साफ सफाई करते हैं। दिवाली के दिन घर को रंगोली, दीपक, फूल मालाओं और रंग बिरंगी लाइटों से विशेष सजावटें करते हैं। भक्तों, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार दिवाली की रात माता लक्ष्मी बैकुंठ लोक से पृथ्वी पर आती हैं और जिन घरों में साफ सफाई और सजावटें रहती हैं, वहां पर वास करती हैं। मित्रों, शास्त्रों के अनुसार दिवाली हर साल कार्तिक अमावस्या तिथि को मनाई जाती है, लेकिन इस बार अमावस्या तिथि 31 अक्टूबर और 1 नवंबर दोनों ही दिन पड़ने के कारण भ्रम की स्थिति बनी हुई है। वैदिक पंचांग के अनुसार इस साल अमावस्या तिथि 31 अक्टूबर को दोपहर तीन बजकर बारह मिनट पर शुरू हो जाएगी, जो 1 नवंबर की शाम पांच बजकर चौदह मिनट तक रहेगी। इसके बाद प्रतिपदा तिथि की शुरुआत होगी। वैदिक पंचांग के अनुसार दिवाली पर लक्ष्मी पूजन हमेशा अमावस्या तिथि के रहने पर और प्रदोष काल यानी सूर्यास्त के बाद से लेकर देर रात तक करने का विधान होता है। इस तरह से 31 अक्टूबर को अमावस्या तिथि, प्रदोष काल और निशिता काल के मुहूर्त में दीपावली मनाना शुभ होगा। इसीलिए भक्तों, 31 अक्टूबर को दिवाली मनाई जाएगी। दिवाली पूजन का शुभ मुहूर्त 31 अक्टूबर को शाम छह बजकर सत्ताईस मिनट से रात लेकर आठ बजकर बत्तीस बजे तक रहेगा और दिवाली पूजन का निशिता मुहूर्त रात ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट से देर रात तक बारह बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा और भक्तों तेरस उनतीस अक्टूबर को मनाई जाएगी और नरक चतुर्दशी यानी छोटी दिवाली 30 अक्टूबर को रहे और दिवाली लक्ष्मी पूजा 31 अक्टूबर को रहेगा और भक्तों गोवर्धन पूजा 2 नवंबर को रहेगा और भाई दूज 3 नवंबर को रहेगा। भक्तों, कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें और आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक अवश्य करें। धन्यवाद।